आपके पास infinix note 30 5G है, 30 pro या कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप app pinning kaise set कर सकते हैं, कैसे रिमूव कर सकते हैं, फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। किसी भी एप्लीकेशन पे पिन करके अगर आप किसी को देना चाहते हैं फ़ोन यूज़ करने के लिए, तो वो बंदा वही एप्लीकेशन यूज़ कर सकता है, उसके अलावा कोई और एप्लीकेशन या होम स्क्रीन पे नहीं जा सकता। तो सेटिंग के लिए आप यहाँ पे जाएंगे, सेटिंग पे इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पे क्लिक करना है, एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना है, app pinning पे क्लिक करके इसे ऑन कर देंगे। ये ऑप्शन भी ऑन रहेगा आपका। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन को आपको यूज़ करना है, मतलब किसी को देना है, तो पहले उसे ओपन कर लेंगे और बीच वाले ऑप्शन से इसको मिनिमाइज़ कर देंगे ताकि टास्क बार में ये खुल जाए। अब यहाँ पे आप इस पे क्लिक करेंगे, लोगो पे, इस पे लॉक का ऑप्शन है, सॉरी पिन का ऑप्शन है, ऊपर पिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, गॉट it कर देंगे। अब यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि कुछ भी आप सर्च कर रहे हैं वो सब सर्च वगैरह सब कुछ हो रहा है, लेकिन यहाँ पे बैक नहीं जा पा रहे हैं आप, मतलब होम स्क्रीन पे नहीं जा पा रहे हैं। एक बार दो बार बैक हो जाएगा इसी एप्लीकेशन पे, लेकिन होम स्क्रीन पे नहीं जा पाएंगे। अब परमानेंटली इसको रिमूव करने के लिए क्या करना है, ये बैक बटन और टास्क बटन दोनों को एक साथ ऐसे टच करेंगे, मेन स्क्रीन आ जाएगी, अपना लॉक एंटर करेंगे स्क्रीन का, और एक बार अब बैक करेंगे तो देख सकते हैं बैक हो जाएगा ये। ठीक है, ऐसे करके आप यूज़ कर लेंगे app pinning. अब यहाँ पे app pinning तो मैंने बता दिया है कैसे यूज़ करना है। अब इसको परमानेंटली रिमूव करना है, बंद करना है ऑप्शन, तो जहाँ से हमने ये ऑन किया था ना, वहीं से जाके इसको ऑफ कर लेंगे, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। देख सकते हैं पिन का ऑप्शन रिमूव हो गया है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।